हाय फ्रेंड्स, मैं आप सभी का आप ही के अपने यूट्यूब चैनल पर दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आज ही के दिन जो आपका बेसिकली TET Arts का एग्जामिनेशन हुआ है, ठीक है, नवंबर 2021 में। तो इसमें हम इस एग्जामिनेशन को डिस्कस करेंगे और ट्राई, ट्राई करेंगे किस तरह के क्वेश्चंस आए हुए हैं यहाँ पे, उनको फाइंड आउट करेंगे किस लेवल के हैं। तो ट्राई करना वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखने का। वीडियो अच्छी लगे तो जरूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चाहे वीडियो को आप लाइक मत करना, बट जो भी आपके फ्रेंड्स ऐसे एग्जामिनेशन देते हैं एचपी के या फिर जिन्होंने टेट का एग्जामिनेशन दिया है तो उनके साथ जरूर वीडियो को शेयर कर देना, ठीक है। जितने भी आपके व्हाट्सएप, फेसबुक, Instagram, Telegram पे ग्रुप्स हैं वहाँ पे शेयर कर देना। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन सिंपली पूछा था, कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट कब फॉर्म हुआ था, ठीक है। तो कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट बेसिकली फॉर्म हुआ था फर्स्ट ऑफ नवंबर 1972 को। Next question is first army chief from Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश से पहले आर्मी चीफ कौन थे? तो ये थे B N Sharma. Next is largest river in terms of volume, ठीक है। वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम के बारे में आपको याद रखना चिनाब है, ठीक है। वैसे अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे लंबी नदी कौन सी है तो वैसे है यमुना। तो ऐसे दोनों क्वेश्चन को ध्यान में रखना। Next is author of the book Himachal polyandry. तो हिमाचल पोलिएंड्री पुस्तक के जो ऑथर हैं वो कौन है? तो ये हैं डी एन मजूमदार, याद रखना D N M. Next is longest bridge of HP. तो हिमाचल प्रदेश का सबसे लंबा ब्रिज कौन सा है? तो ये बेसिकली यमुना ब्रिज पोंटा साहिब है। Next is largest producer of ginger, ठीक है। अदरक सबसे ज़्यादा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में होता है, ठीक है। तो ये करंट अफेयर्स में भी मैंने क्वेश्चन बताया था आपको। अगर आप एचपी करंट अफेयर्स नहीं फॉलो करते हो यार तो मैं यही कहूँगा आप अपने 3 से 4 मार्क्स बिल्कुल गवा लोगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना आपको एचपी करंट अफेयर्स के लिए मेरी प्लेलिस्ट में जाओ, जितना भी प्लेलिस्ट सेक्शन में प्लेलिस्ट है वहाँ पे एचपी करंट अफेयर्स और नेशनल करंट अफेयर्स की आपको प्लेलिस्ट देखने को मिल जाएंगी। उन प्लेलिस्ट में जितने भी क्वेश्चन हैं उनको पेपर में जाने से पहले एक साल तक के सोल्व करके चले जाओ। डेफिनेटली जो क्वेश्चंस बहुत से कैंडिडेट नहीं कर पाते हैं वो आप कर दोगे, उससे क्या होगा आपको एग्जामिनेशन में एक एज जरूर मिल जाएगा। तो ट्राई कर लेना एचपी करंट अफेयर्स और नेशनल करंट अफेयर्स की सारी प्लेलिस्ट देखने का। तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है अदरक का? तो ये है Sirmaur. Next is district having lowest rate of Himachal, lowest literacy rate in Himachal Pradesh. तो किसका है? चंबा का है, अराउंड 72% के है। Next is present chief secretary of Himachal Pradesh. तो ये क्वेश्चन कहाँ से आया? ये भी एचपी करंट अफेयर से आया है और मैंने ये पढ़ाया भी है, ठीक है। अगर आप एक दो महीने पुराने करंट अफेयर देखोगे तो ये क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, एज it is ही मैंने ये क्वेश्चन पढ़ा रखा आपको। तो राम सुहाग जी हैं, ठीक है। Next is present governor of HP, ये कहाँ से आ गया? ये भी करंट अफेयर से आ गया और ये क्वेश्चन भी मैंने शायद लास्ट टू लास्ट मंथ वाले करंट अफेयर में इंक्लूड किया हुआ है, ठीक है। तो आर बी आर्लेकर, राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जी, ठीक है। First comedy serial of HP, तो ये कौन सा है? चंदू नंदू, ठीक है। ये भी मैं ऑलरेडी किसी पेपर में आपको करवा चुका हूँ। तो बहुत से क्वेश्चन ऐसे हैं जो मैं आपको ऑलरेडी करवा चुका हूँ और आप में से ऐसे कैंडिडेट बहुत भी होंगे, अगर वो वीडियोस देखे होंगे तो ईजिली आपको वहाँ पे कॉन्फिडेंस गेन होता है, ठीक है। नेक्स्ट is author of पहाड़ी चित्रकला। तो पहाड़ी चित्रकला के ऑथर कौन है? तो ये है Kishori Lal Vaidya. Next is architect of HP, किस, ठीक है, आर्किटेक्ट ऑफ एचपी कौन है? तो ये है Y S Parmar. Next is First Tirthankara of Jainism, तो ये बोला जाता है ऋषभनाथ को, ठीक है, याद रखना, बहुत से कैंडिडेट को कंफ्यूजन रहता है तीर्थंकर कौन है जैनिज्म के, तो ये है Rishabhnath. Next is article 370 abrogated, तो यार ये आपको बस ईयर भी याद रख लोगे ना तब भी चल जाएगा, ठीक है। तो ये हुआ था 2019 में, ठीक है, याद रखना 2019 में कब, आज़ादी के 10 दिन पहले, ठीक है। तो आज़ादी का दिन कब होता है, 15 अगस्त का, ठीक है। तो 15 से 10 माइनस कर देना तो 5 अगस्त के दिन ये हमें आर्टिकल 370 को हटता हुआ देखने को मिला था, ठीक है। आर्टिकल 370 आपसे पूछ लेंगे किस स्टेट से रिलेटेड है, तो ये है जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड, ठीक है। ऐसे बहुत से क्वेश्चन है जो रिपीटेड रहते हैं, बस उसको एग्जामिनर एग्जामिनर क्या करता है, घुमा फिरा के एग्जामिनेशन में पूछ लेता है, ठीक है। Navnirman movement started in Gujarat, ठीक है, सिंपल है। पॉलिसी पॉलिटिक्स ऑफ आयाराम गयाराम, तो ये तो मैं ऑलरेडी करवा भी चुका हूँ, हरियाणा से रिलेटेड है, है ना। Next is present education minister of India, current affair अगर आप नहीं करते हो तो गलत करोगे, क्योंकि पहले ये कौन थे, पहले ये थे हमारे पेट्रोलियम मिनिस्टर, ठीक है। पेट्रोलियम से हटा के इनको एजुकेशन मिनिस्टर का दर्जा दिया गया था, ठीक है। यूनियन कैबिनेट के अंडर ही आता है ये भी, तो याद रखना धर्मेंद्र प्रधान। नेक्स्ट इज बाबरी मस्जिद को कब डिमोलिश किया गया था, कब, ठीक है, गिराया गया था, तो ये 1992, ठीक है, 1992 में, ठीक है, 6 दिसंबर अगर आप एग्जैक्ट याद रख सकते हो तो वो कर लेना। Next is countries known as third world, तो तीसरा संसार किसको बोला जाता है, जितनी भी डेवलपिंग कंट्रीज है। इवन यू आर अवेयर, अगर शायद आप अवेयर होंगे तो India is also one of the developing country. Next is digital sky platform is related to which institution, तो किसके रिलेटेड है, it is related to directorate general of civil aviation, ठीक है। तो जो भी हमारा नागरिक उड्डयन जो मिनिस्ट्री है उससे रिलेटेड है ये डिजिटल स्काई, ठीक है। स्काई से याद आ जाएगा आपको, स्काई मतलब आसमान। अब आसमान में ऐसा तो है नहीं कि इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग उड़ेगा, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो आरबीआई उड़ेगा। तो ये ऐसे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो आप बिल्कुल जो क्वेश्चन की सेंस है उससे ही जज कर लेते हो। पर ये चीज़ें आप तभी कर पाओगे अगर आप रेगुलरली वीडियोस को फॉलो करते हो मेरे, या फिर आप कंटिन्यूसली टच में रहते हो। अभी आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फाउंडर ऑफ भारतीय जनसंघ। तो भारतीय जनसंघ के फाउंडर कौन है, तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, श्याम प्रसाद मुखर्जी, ठीक है। Next is Karlekar commission established in, तो ये कब हुआ था, जैन 1953 में। ऑपरेशन ब्लू स्टार, तो ये आपको पता होगा एंटी सिख जो बेसिकली जो सिख राइट्स हुए थे उसके टाइम, उस टाइम पे ये ऑपरेशन ब्लू स्टार लॉन्च किया गया था 1984 के अराउंड, ठीक है। इसके बाद ही हमें सिख राइट्स होते हुए देखने को भी मिले थे। तो बोडो प्रॉब्लम, ठीक है, तो Bodo problem is related to Assam, तो आपने सुना होगा बहुत से टाइम ये बोडोलैंड की भी डिमांड करते रहते हैं। ASEAN is established in which year, ASEAN क्या है, association of South East Asian Nations, तो it was established in 1967। First Indian women cricketer to hit test century in Australia, तो पहली भारतीय वीमेन क्रिकेटर कौन है, ठीक है, कौन सी महिला है जिन्होंने अभी रिसेंटली सेंचुरी लगाई है टेस्ट में, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में, तो इनका नाम है एस एम स्मृति मंधाना। तो दोस्तों अगर बाई चांस कोई क्वेश्चन मेरे से गलती से कोई गलत एक्सप्लेन भी हो जाए then I will try to rectify in the comment section, ठीक है। मैं भी कोई भगवान नहीं, हो सकता है मेरे से कोई गलती हो जाए, तो एक बार आप कमेंट सेक्शन जरूर चेक कर लेना, वहाँ पे मैं उसको पिन कर दूंगा।
Kanu Sanyal is related to Naxalism, ठीक है। Next is present chief minister of Gujarat, इसके ऊपर तो मैंने जब ये बने थे तभी मैंने वीडियो बना दी थी, ठीक है। तो ये तो सभी को पता होगा भूपेंद्र भाई पटेल, ठीक है, क्योंकि इससे पहले जो थे वो भी आपको पता है काफ़ी फेमस पर्सन थे, उसी को हटा के ये बने थे और काफ़ी ये सुर्खियों में भी रहे थे। नेशनल ह्यूमन कमीशन जो बेसिकली आपको तो पता होता है, जितने भी नेशनल जिससे भी जितने भी आपने सुना होगा भी होगा एन एच आर सी किस टाइम पे ये बहुत सुर्खियों में था, ये उस टाइम पे सुर्खियों में था कोरोना से पहले आपने सुना होगा बहुत से टाइम पे शाहीन बाग के केस सुने थे, ठीक है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, ठीक है। तो ये भारत में कब इस्टेब्लिश हुआ था? ये हुआ था 1993 में। Nanavati commission is related to, तो जितने भी एंटी सिख राइट्स हुए थे, ठीक है, ये ब्लू स्टार ऑपरेशन के बाद जितने भी एंटी सिख राइट्स हुए थे उससे रिलेटेड था नानावती कमीशन। तो ये दो क्वेश्चन तो सेम सेम से ही पूछ लिए थे। आई होप अगर आपने ये वीडियो देखे होंगे, मेरे रेगुलर फॉलो किए होंगे, तो ये आप क्वेश्चन ईजिली अटैम्प्ट कर चुके होंगे। So thank you so much दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। इसके अलावा आप Telegram पे जुड़ सकते हैं, Telegram पे जाके सर्च कर लेना Street Study, बिल्कुल सिंपल स्पेलिंग है, कुछ टफ नहीं है इसमें, ठीक है। जैसे आप Street Study सर्च करेंगे ऑफिशियल Telegram पे जुड़ जाओगे, वहाँ पे मैं पीडीएफ वीडियो का और जो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे वहाँ पे डालता रहता हूँ। इसके अलावा Telegram पे भी सर्च कर लेना, Telegram के अलावा Instagram पे भी Street Study सर्च कर लेना, तब भी वहाँ पे भी आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिल जाएंगे। So thank you so much, bye bye for now and I wish you a very very good luck.